तो तीन-चार दिन का शूट कम्प्लेट होने के बाद हमारे इतना बैस ट्रिप के बाद जब हम वापिस घर पे आ रहे थे तो आप लोगो को पता ही होगा क्या हुआ था हमारे साथ हमारा एक्सिडेंट हो गया था टंडल के अंदर और एक्सिडेंट बहुत ही खतरना को था लेकिन किसमस से किसी को भी ज़्यादा चोट नहीं आई, बस दिव्याज भाई के पैर में हलका सा फेक्चर हो गया था, जो कि अब एक हफते में पूरा ठीक हो जाएगा, तो पहले में इसके उपर कोई वीडियो नहीं बना रहा था, बट आप लोग के बहुत सारी कोमेंट आ हो गया, बलेकिन अगर स्पीड कम होती ना, तो नहीं होता, बाकि टीटेल में मैं क्या बताऊं, विकोज सब कुछ एक दूम से हो गया, कुछ समझे नहीं आए उस टाइम पे, चलो जो भी है, फिलाल फाइदा भी नहीं बात करनेगा, विकोज हो गया वो तो जो होना था, तो बस में लाश्ट में यह कहूँगा, कि आप सब लोग ऐसी जगर पे गाड़ी की स्पीड कम रखें, और देख के चलाएं, विकोज कुछ भी हो सकता है, हमार साथ हो गया, एक दूम से पताईन चला, बाकि मेरे पास एक वीडियो पड़ी है, एक्सिडेंट के बात की, त तो वह आप देखना, और देखना गाड़ी की हालत क्या हुई थी, तो चलो, बाकि, टेक केर, बाई, बाई, बाई,